Good morning and welcome students. I am Geeta Negi from Navjyoti Global School Mohna. So students, आपने देखा था और वीडियो भी हमने बनाई थी, तो उसी तरीके से ये आपकी ये नेक्स्ट वीडियो है जो है chapter-7 और चैप्टर का नेम है मेजरमेंट। तो इससे पहले जो हमने पढ़ा था वो क्या था हमारा सब्ट्रैक्शन, अब हमारा ये है मेजरमेंट और ये है क्लास फर्स्ट की मैथ का सेवन चैप्टर, सेवन चैप्टर मेजरमेंट। यहाँ पे लिखा है, आप देख रहे होंगे टॉप में लिखा है लॉन्गर एंड शॉर्टर। लॉन्ग मतलब क्या होता है, छोटा, एंड शॉर्ट मतलब सॉरी लॉन्ग मतलब लंबा एंड शॉर्ट मतलब छोटा। तो यहाँ पे आपको देख रहे होंगे आप कुछ थिंग्स दी गई हैं, आप देख रहे होंगे यहाँ पे टू पेंसिल दी गई हैं, एक के नीचे नीचे लिखा है शॉर्टर एंड सेकंड के नीचे लिखा है लॉन्गर। तो आप देख रहे होंगे जो छोटी पेंसिल है वहाँ पे क्या लिखा है शॉर्टर, एंड जो बड़ी बड़ी लंबी पेंसिल है उसमें क्या लिखा है लॉन्गर। तो ये क्या है, जो छोटी वाली पेंसिल है उसको क्या बोलेंगे हम शॉर्टर, एंड बड़ी वाली पेंसिल को लॉन्गर। एंड यहाँ पे देख रहे होंगे आपको टू आपको दिख रही होंगी स्टेयर्स दिख रही होंगे, देख रहे होंगे एक छोटी है एक लंबी है। तो इसमें भी क्या है, जो छोटी है उसको क्या बोलेंगे शॉर्टर, एंड जो लंबी है उसको लॉन्गर। एंड नीचे देखेंगे आप यहाँ पे हैं टू लीफ दिख रहे होंगे आपको, टिक द लॉन्गर। अभी आपको बताया था ना कि लॉन्गर क्या होता है, जो आप टू थिंग्स दी गई हैं उनमें से जो लॉन्ग होगा यानी कि जो लंबा होगा, तो उसमें हम क्या करेंगे टिक करेंगे। ऐसे यहाँ देखेंगे आपको ब्रूम दिख रहा है, तो यहाँ पे देख रहे होंगे आप एक छोटा ब्रूम है एक बड़ा ब्रूम है, तो आपको किस में टिक करना है, आपको लॉन्गर ब्रूम में टिक करना है। तो आप जो आप ये लॉन्गर है उसमें जो बड़ा वाला है लंबा वाला है उसमें हम टिक करेंगे। एंड नेक्स्ट देखेंगे आप टिक द शॉर्टर। अभी हम पहले क्या कर रहे थे, लॉन्गर वाले में टिक कर रहे थे, उसी तरीके से अब हमको देखना है कि इसमें से शॉर्टर कौन सा है। तो आप देखेंगे आप को यहाँ पे रस्सी दिख रही होंगी, एक लंबी है एक छोटी है, तो हमें किस में टिक करना है शॉर्टर, जो छोटी है उसमें टिक करना है। एंड यहाँ देखेंगे आपको स्टिक दिख रही होगी, एक छो-, एक लंबी है एक छोटी, यानी एक लॉन्गर है एंड एक शॉर्टर है, और हमें टिक किस, किसमें करना है शॉर्टर में, जो छोटी वाली है। तो I hope आपको ये लॉन्गर और शॉर्टर वाला समझ में आया हो। इसी तरीके से आप देखेंगे लॉन्गेस्ट एंड शॉर्टेस्ट, जैसे अभी लॉन्गर और शॉर्टर था वैसे आप क्या है लॉन्गेस्ट एंड शॉर्टर। पहले क्या था टू थिंग्स थी, उनमें से एक लॉन्गर था एक शॉर्टर था। अब इसी तरीके से शॉर्टेस्ट मतलब सबसे छोटा और लॉन्गेस्ट मतलब सबसे लंबा। तो आप दिख रहे होंगे आपको यहाँ पे चिली दिख रही है, तो आपको क्या करना है, ये देख रहे होंगे सबसे बड़ी वाले में क्या लिखा है यहाँ पे लॉन्गेस्ट, एंड ये बीच वाली क्या है मिडिल, एंड ये सबसे छोटी को क्या बोलेंगे हम शॉर्टेस्ट। तो I hope आपको ये समझ में आ गया कि लॉन्गेस्ट क्या है शॉर्टेस्ट क्या है। अब देखेंगे आप नीचे एक्सरसाइज है टिक द लॉन्गेस्ट। अब आप देख रहे होंगे यहाँ पे आपको थिंग्स दी हैं, इन में से आपको तीनों में से जो सबसे लॉन्गेस्ट है यानी कि सबसे बड़ी है उस पर आपको क्या करना है टिक। तो आपकी सबसे बड़ी वाली कौन सी है, ये जो आपको अभी अपने स्क्रीन पे दिख रही है, तो ये क्या है सबसे लॉन्गेस्ट है, तो अब इसमें क्या करेंगे टिक करेंगे। एंड नेक्स्ट देखेंगे आपको नेक्स्ट थिंग दिख रही है, इसमें भी आपको क्या करना है जो लॉन्गेस्ट है उस पर टिक करना है। जैसे ऊपर वाली इसमें था, हमने क्या किया था, जो लॉन्गेस्ट था उसमें हमने टिक किया था। ऐसे ही इसमें लॉन्गेस्ट कौन सा है, ये वाला, तो इसमें क्या करेंगे हम, इसमें टिक करेंगे। एंड नेक्स्ट दिख रही होगी आपको छड़ी दिख रही होगी, इसमें भी क्या है और लिखा क्या है ऊपर से, टिक the long shortest, जो इसमें से सबसे छोटी है। ये देख रहे होंगे आपको थ्री दिख रही हैं। फर्स्ट वाली देखेंगे आप सबसे लॉन्ग दिख रही, लॉन्गेस्ट दिख रही है, एंड सेकंड वाली सबसे छोटी, एंड नेक्स्ट आपको थोड़ा सा मिडिल वाली। तो आप क्या करेंगे, आपको इसमें क्या करना है, जो सबसे शॉर्टेस्ट है यानी कि सबसे छोटी है ये वाली जो आपको अपनी स्क्रीन पे दिख रही है, तो ये क्या है अभी सबसे छोटी है, ये शॉर्टेस्ट। आप तो आप इसमें क्या करेंगे, ये हमारी सबसे शॉर्टेस्ट स्टिक है, सॉरी छड़ी है, तो इसमें हम क्या करेंगे, टिक करेंगे। एंड नेक्स्ट आता है हमारा टॉलर एंड शॉर्टर, यानी कि टॉलर मतलब लंबा एंड शॉर्टर मीन्स छोटा। अभी तक हम तो क्या करे थे, शॉर्टेस्ट लॉन्गेस्ट ऐसे करे थे ना। अब हमें क्या करना है, टॉलर और शॉर्टर में। टॉलर मतलब लंबा, शॉर्टेस्ट मतलब सबसे छोटा, शॉर्टेस्ट मतलब छोटा, शॉर्टर। तो आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे, ये देख रहे होंगे आप, तो ये क्या है, इन दोनों में से फर्स्ट वाले में देखें आप टॉलर, ये क्या है, इससे लंबा है, तो ये क्या है टॉलर, एंड ये क्या है हमारा शॉर्टर। एंड नेक्स्ट देखेंगे आपको टू पर्सन दिख रहे हैं, तो एक क्या है जो, जो लंबा दिख रहा है आपको, जो बड़ा दिख रहा है, लंबा दिख रहा है, वो क्या है टॉलर, एंड जो छोटा दिख रहा है, देख रहे होंगे आप लग सेम एज के रहे हैं, बट क्या है उनकी हाइट में, हाइट में डिफरेंट, डिफरेंस है। तो ये क्या है, ये वाला टॉलर एंड ये शॉर्टर, तो हम क्या बोलेंगे इसको टॉलर एंड इसको शॉर्टर। जो लंबा होगा, जो छोटा होगा उसको taller and shorter. Two person दिख रहे थे, उसमें ये थे, एक शॉर्टर था एक टॉलर था। तो इसी तरीके से एक्सरसाइज है टिक the taller. आप दो बर्ड दिख रहे हैं आपको, इसमें से जो टॉलर है, अभी बताया था ना मैंने, टॉलर कौन सा है, जो ज़्यादा दो लोग होंगे उसमें से जो लंबा होगा उसको क्या करेंगे हम, टॉलर। तो ये क्या है, ये टॉलर ये है, ये वाला बर्ड टॉलर है। एंड नेक्स्ट देखेंगे आपको टू काव दिख रही है, एक छोटी एक बड़ी, यानी कि इसमें भी आपको क्या करना है, जो टॉलर है तो लंबी वाली कौन सी है, ये, तो इसको क्या बोलेंगे हम, इसमें हम टिक करेंगे। ठीक हो गया। एंड टिक the shorter. आप क्या करना था, पहले क्या किया था हमने, जो टॉलर जो लंबा था उस पर टिक करना था। आप क्या करना है हमें शॉर्टर जो छोटा है, आप देखेंगे टू डॉग दिख रहे हैं आपको, तो इसमें से जो छोटा वाला है उसको हमें टिक करना है। तो छोटा कौन सा है इसमें से, आप लोग भी बताएं मेरे साथ। तो ये हमारा छोटा है, तो इसमें हम क्या करेंगे, शॉर्टर, यानी कि ये शॉर्टर है तो इसमें हम टिक करेंगे। एंड नेक्स्ट देखेंगे आप टू प्लांट्स दिख रहे होंगे आपको, तो इसमें भी आपको क्या करना है, जो जो हमारा शॉर्टर वाला प्लांट है उसमें हमें टिक करना है। तो इसमें से टू में से कौन सा है? ये तो टॉलर है एंड जो फ़र्स्ट वाला आपको दिख रहा है वो क्या है? टॉलर प्लांट है एंड जो ये वाला दिख रहा है आपको शॉर्टर है। तो इसमें हम क्या करेंगे? ये हमारा शॉर्टर प्लांट है तो इसमें हम टिक कर देंगे। अभी हमने टॉलर और शॉर्टर पढ़ा था, अब हमारा है टॉलेस्ट एंड शॉर्टेस्ट, यानी कि सबसे लंबा और सबसे छोटा। टॉलेस्ट मतलब सबसे लंबा, मतलब कुछ थिंग्स दी होंगी आपको, उसमें से आपको सबसे लंबा कौन सा है एंड सबसे छोटा कौन सा है, टॉलेस्ट एंड शॉर्टेस्ट। यहाँ पे देख रहे होंगे आपको हाउस दिख रहे हैं, फर्स्ट वाले में देख रहे होंगे आप, फर्स्ट वाला जो हाउस है उसमें क्या लिखा है? टॉलेस्ट, उसके नीचे टॉलेस्ट लिखा है, यानी कि सबसे लंबा जो है ये। इन तीनों में से आप देख रहे होंगे थ्री हाउस दिखा रखे हैं, उनमें से जो टॉलेस्ट हाउस है उसमें वो सबसे लंबा जो हाउस है उसमें लिखा है टॉलेस्ट। एंड ये मिडिल वाला, बीच वाला जो दिख रहा है ये मिडिल वाला हाउस हुआ। एंड नेक्स्ट जो सबसे छोटा दिख रहा है उसको क्या बोलेंगे हम? शॉर्टेस्ट, यानी कि इन तीनों में से ये सबसे छोटा वाला शॉर्टेस्ट हाउस है। ठीक हो गया। एंड नेक्स्ट देखेंगे आप, ट्री दिख रही है आपको, ये ट्री दिख रही है। तो सबसे ट्री, सबसे बड़ी ट्री में क्या लिखा है, सबसे बड़ी ट्री को हम क्या बोलेंगे? टॉलेस्ट। एंड ये बीच वाली जो है वो मिडिल, एंड जो सबसे छोटी है, सबसे इन तीनों में से सबसे जो छोटी है उसको हम बोलेंगे शॉर्टेस्ट। अब इसी तरह से एक्सरसाइज है टिक the tallest. आप, आपको थ्री बर्ड्स दिए गए हैं, अब आपको क्या करना है, इसमें से इन तीनों में से आपको बताना है। जैसे ऊपर हाउस में था जो सबसे लंबी थी उसमें आप क्या था, टॉलेस्ट लिखा था, एंड सबसे छोटी में शॉर्टेस्ट लिखा था। इसी तरीके से थ्री बर्ड दिए हैं, इसमें से आपको बताना है कि टॉलेस्ट कौन सा है। तो इसमें से टॉलेस्ट कौन सा है, जो बीच में बर्ड है, ये हमारा क्या है, इसमें से टॉलेस्ट है। ठीक हो गया। एंड नेक्स्ट देखेंगे आप टिक द शॉर्टेस्ट. अभी हमने क्या किया था, टॉलेस्ट यानी कि जब सबसे लंबा है उसको टिक किया था। एंड हमें अब क्या करना है, जो सबसे छोटा है, या आपको देख रहे होंगे जोकर दिख रहे हैं आपको, थ्री जोकर्स दिख रहे हैं, तो इनमें से जो सबसे छोटा वाला जोकर है, शॉर्टेस्ट है, उसे टिक करना है। तो हमारा कौन सा है, तो ये तो हमारा सबसे बड़ा है, ये मिडिल वाला है, एंड ये हमारा सबसे छोटा जोकर है। तो हम इसमें क्या करेंगे, ये हमारा सबसे छोटा वाला शॉर्टेस्ट वाला है, तो हम इसमें क्या करेंगे, इसको टिक करेंगे। एंड नेक्स्ट है हमारा थिकर एंड थिनर। तो थी आपने देखा होगा जब आपकी क्लास में भी होते हैं ना, बच्चे होते हैं, कोई मोटा होता है कोई पतला होता है, इसी तरीके से थिकर मतलब मो, मोटा एंड थिनर मतलब पतला। आप देख रहे होंगे फर्स्ट एग्जाम्पल देख रहे होंगे यहाँ पे दिया है। तो इसकी चोटी क्या है, इसके बाल थोड़ा पतले हैं, तो इसमें क्या लिख रखा है, थिनर। एंड इसके बाल थोड़ा मोटे हैं, ये देख रहे होंगे आप, तो इसको क्या कहा गया है, थिकर। तो दोनों में से अगर हम वो करेंगे तो क्या होगा, जिसके पतले होंगे उसको थिनर बोलेंगे, जिसको मोटे होंगे उसको थिकर बोलेंगे। इसी तरीके से आप धागा देख रहे होंगे यहाँ पे, तो फर्स्ट वाला क्या है, थिकर है, मोटा है थोड़ा, और ये थोड़ा इससे पतला है, तो इसको क्या बोलेंगे, थिनर।
ठीक हो गया। इसी तरीके से एक्सरसाइज है, देख रहे होंगे आप फ़र्स्ट वाले में टिक द थिकर. अभी हमने थिकर क्या बताया था, जो थोड़ा उससे टू थिंग्स होंगी, उससे जो मोटा होगा उसको थिकर बोलेंगे। तो इनमें से आपको कौन सा मोटा लग रहा है, कौन सा ब्रूम मोटा लग रहा है, तो ये सेकेंड वाला, तो इसको क्या बोलेंगे हम, थिकर। तो ये थिकर वाला, ये हमारा ये वाला ब्रूम थिकर है। एंड आप देख रहे होंगे यहाँ पे ट्री दिखा रखी है आपको, इसमें भी आपको जो क्या है थोड़ा मोटी है, उससे टू थिंग्स से मोटी है, तो उसमें हमें टिक करना है। तो क्या है, ये वाला जो हमारा ट्री है वो हमारा थिकर है, तो इसमें हम टिक करेंगे। इसी तरीके से नेक्स्ट है टिक द थिनर. अब क्या था, अभी पहले हमने क्या किया था, थिकर। थिकर मतलब जो मोटा और थिनर मतलब पतला। तो हमें क्या करना है, इसमें आप पतले वाले में टिक करना है, यानी कि टिक द थिनर, यानी कि जो पतला है उस पर टिक करना है। आपको देखिए टू एरो दिख रहे होंगे, इसमें से जो पतला वाला एरो है उसमें हमें टिक करना है। तो पतला वाला कौन सा एरो है, ये हमारा मोटा है एंड ये हमारा पतला है, तो इसके नीचे हम टिक करेंगे। इसी तरीके से यहाँ पे टू रस्सी दिख रही हैं, आप देख रहे होंगे एक मोटी है एक पतली है, यानी कि एक थिकर है एक थिनर है। तो हमें क्या करना है, हमें थिनर वाली उसमें यानी कि पतली वाली रस्सी में टिक करना है। इसी तरीके से थिकेस्ट एंड थिनेस्ट है, यानी कि अभी तक हम टू थिंग्स में कर रहे थे ना कि थिकर कौन है और थिनेस्ट थिनर कौन है, तो इसी तरीके से अब हमारा है थिकेस्ट एंड थिनेस्ट। तो थिकेस्ट मतलब जो हम सबसे मोटा है एंड थिनेस्ट मतलब सबसे छोटा है। आप देख रहे होंगे थिकेस्ट, यहाँ पे सब थ्री बुक्स दी गई हैं, आप देख रहे होंगे फर्स्ट वाली रो में थ्री बुक्स दी गई हैं, उनमें से जो सबसे मोटी है उसके नीचे लिख रखा है थिकेस्ट, क्या लिख रखा है, थिकेस्ट। एंड सेकंड मिडिल वाली है एंड लास्ट जो सबसे छोटी है उसमें क्या लिखा है, थिनेस्ट। इसी तरीके से फिर से देख रहे होंगे आप, कागज़ का बंडल रोल कर रखा है, उसमें लिख रखा है जो सबसे मोटा वाला है उसमें थिकेस्ट लिख रखा है एंड जो सबसे पतला सबसे वो है उसमें क्या लिख रखा है, थिनेस्ट। इसी तरीके से आपको नीचे एक्सरसाइज दी गई है, वो आपको कंप्लीट करनी, उसकी उसको आपको मेरे साथ ही देखना है एंड गेस करना है आपको भी। तो इसी तरीके से देखें अभी थिकेस्ट क्या है, जो सबसे मोटा है एंड थिनेस्ट जो सबसे छोटा है। इसी तरीके से देखें टिक द थिकेस्ट, तो थिकेस्ट में आपको थिकेस्ट मतलब सबसे मोटा, तो सबसे मोटी पेंसिल कौन सी है इसमें से चेक करें आप, कौन सी है, ये फर्स्ट वाली जो रेड वाली पेंसिल है वो क्या है हमारी थिकेस्ट है। एंड उसके बाद देखेंगे आप टिक द थिनेस्ट, आपको ब्रश दिख रहे होंगे, आपने देखे होंगे ना घर में जब आप लोगों के पेंट वगैरह होता है तो इसी तरीके से ब्रश आते हैं, तो उनमें से आपको क्या करना है, जो थिनेस्ट है यानी कि जो सबसे पतला है, तो सबसे पतला वाला कौन सा है इसमें, ब्लू वाला आप देख रहे होंगे।
ब्लू या पर्पल पर्पल जैसा लग रहा है, ये आपका क्या है? थिनेस्ट है। तो इसमें आप टिक करेंगे। ठीक हो गया? आई आई होप आपको ये भी समझ में आ गया कि थिकेस्ट क्या है एंड थिनेस्ट क्या है। ठीक हो गया? इसके बाद है हैवियर एंड लाइटर, यानी कि हल्का और भारी और हल्का। आप देख रहे होंगे यहाँ पे हैवियर एंड लाइटर, आप देख रहे होंगे ये दिख रखा है ना, एक वो वेट मशीन जैसी रख रखी है, उसके ऊपर रख रखा है, देख रहे होंगे आप पंपकिन एंड टमाटो। तो पंपकिन क्या है यहाँ पे हैवीस्ट है एंड जो हमारा टमाटो है वो क्या है, लाइटर है। तो इसी तरीके से यहाँ देख रहे होंगे आप हाथी क्या है, हैवीस्ट यानी कि भारी है, एंड एंट आपको दिख रही है वो क्या है, लाइटर यानी कि छोटी है, यानी उससे हल्की है। अब यहाँ पे देखें टिक द लाइटर, तो लाइटर में आपने क्या करना था, जो हमारा हल्का है, आप देख रहे होंगे एक शर्ट दिख रही है आपको और एक लॉक दिख रहा है, तो आपको क्या करना है उसमें से जो हमारी इसमें से हल्की चीज़ है, तो हल्की चीज़ क्या होगी, लॉक होगी या शर्ट, तो इसमें हमारा शर्ट हल्की होगी, तो हम क्या करेंगे लाइटर लाई, उसमें टिक करेंगे, यानी कि हमारी शर्ट क्या है, लाइटर है लॉक के उसमें, लॉक से। एंड नेक्स्ट देख रहे होंगे आप सिलेंडर दिख रहे हैं आपको, तो इसमें भी टू सिलेंडर दिए हैं, इसमें से आपको क्या कौन सा बताना है, जो हल्का सिलेंडर है, तो हल्का सिलेंडर कौन सा होगा, जो छोटा है, स्मॉल है, उसको हम लाइटर टिक करेंगे। एंड नेक्स्ट देखेंगे आप काइट दिख रही है, उसका धागा दिख रहा है, तो इसमें क्या होगा, हैवीस्ट, टिक द हैवीस्ट यानी कि हैवियर, टिक द हैवियर, तो जिस जो आपका हैवियर है उस पर आपको टिक करना है। तो आपको देख रहे होंगे तो इसमें क्या होगी, काइट तो क्या होगी हमारी हल्की होगी, हैवियर क्या होगी हमारा, उसका जो धागा होगा वो उसको हम, उसका जो बंडल वो जैसा बना रखा है उसको हम उसमें टिक करेंगे। इसमें आपको टू फीस दिख रही है, तो आपको इसमें से क्या करना है, जो हैवियर यानी भारी होगी, तो भारी कौन सी होगी, जो ब्लू वाली है, तो ये क्या होगी हमारी भारी होगी। एंड उसके बाद देख रहे हैं अभी हमने क्या पढ़ा था, हैवियर और लाइटर, तो अब हमारा नेक्स्ट क्या है, हैविस्ट एंड लाइटेस्ट, लाइटेस्ट। तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे वाटरमेलन दिख रहा है आपको, जो सबसे बड़ा है उसमें क्या लिख रखा है, हैवीएस्ट, एंड जो सबसे छोटा है लाइटेस्ट। तो इसी तरीके से, और ये बीच वाला क्या हो गया हमारा, मिडिल हो गया है। टिक द हैवीएस्ट, जो आपको इसमें से सबसे भारी लग रहा है, जो आपको इसमें से सबसे भारी लग रहा है उसमें आपको टिक करना है। एंड सेकेंड वाले में देखेंगे टिक द लाइटेस्ट, यहाँ पे आपको एक हथौड़ी दिख रही है और एक रैक जैसा दिख रहा है जिसमें बुक्स हैं और एक शर्ट ये फ्रॉक दिख रही है आपको। तो इसमें से आपको बताना है कि लाइटेस्ट कौन है, उसमें आप टिक करेंगे। एंड टिक द हैवीएस्ट, तो आपको इन तीनों से आप देख रहे होंगे बकेट दिख रही है, बोतल दिख रहा है एंड जग दिख रहा है, तो आप इसमें से थ्री में से जो वाला आपको हैवीएस्ट यानी कि भारी लग रहा है उसमें आपको टिक करना है। इसी तरीके से आपका नेक्स्ट है मेजरमेंट, तो आप क्या करना है आपको, the book is three span long, तो आपकी जो बुक है आपको उसको क्या करना है, अपने हैंड से अपने थंब से आपके मिडिल वाले हैंड जो आपका फिंगर है उसको आप इस तरीके से नापेंगे, जैसे आपको दिख रहा है बुक में दिख रहा है लड़की जैसे आप ये गर्ल जैसे अपने बुक को वो कर रही है, नाप रही है, ऐसे ही आपको भी नापना है। और उसकी बुक क्या है, this book is three span long. तो ये क्या है, थ्री स्पैन लॉन्ग है, इसने जैसे अपनी बुक को नापा। तो इसी तरीके से the table is span long. इसी तरह से आपको अपने टेबल, जैसे इस गर्ल ने बुक को, बुक को नापा था, इसी तरीके से आपको अपने घर में जो टेबल है या आपके क्लासरूम में जो टेबल है उसको नापना है कि कितना है, और उसके बाद इस ब्लैंक स्पेस पे लिखना है। इसके बाद है measure my table is span long. इसी तरीके से आपको टेबल को दोबारा से करना है। माई पेंसिल इज़, इसी तरीके से पेंसिल को भी आपने अपनी फिंगर से ही नापना है, हैंड से ही वो करना है। तो उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे आप my classroom black board is pencil long. इसी तरीके से आपको अपने ब्लैक बोर्ड को आप क्या करना है, पहले आपने पेंसिल को अपने हैंड से किया था, अब पेंसिल से आपको ब्लैक बोर्ड जैसे गर्ल कर रही है आप देख रहे होंगे, इसी तरीके से आपको अपने क्लासरूम के बैक ब्लैक बोर्ड को नापना है कि वो कितने पेंसिल है। एंड नेक्स्ट देख रहे होंगे the carpet is ten feet long. देख रहे होंगे आप एक बॉय है वो क्या कर रहा है, कारपेट को नाप रहा है। इसी तरीके से देखिए फर्स्ट उसने लेफ्ट वाला रखा, फिर राइट उसके साथ ही आपको साथ में फिर आप क्या करेंगे, लेफ्ट वाले जो आपका फीट है उसको आगे करेंगे, फिर राइट। इस तरीके से आप नाप लेंगे कि कितने फीट लॉन्ग कारपेट है। तो इसी तरीके से देख रहे होंगे आप the carpet is ten feet long, तो क्या है वो ten feet long. The mat is six feet long. तो इसी तरीके से आपको मैट को भी नापना है। और यहाँ पे देख रहे होंगे आप the mat is six feet long, तो उसकी सिक्स फीट लॉन्ग कारपेट है। And guess the distance between two trees. आपको ये टू ट्री दिख रही हैं, पेड़ दिख रहे हैं दो, आपको गेस करना है कि इन दो, इन दोनों के बीच में कितना डिस्टेंस होगा, कितना आपको जैसे ये लोग वो कर रहे थे ऐसे आपको गेस करना है कि कितना वो, मतलब अगर हम यहाँ से यहाँ इस ट्री फर्स्ट वाली ट्री से लास्ट वाली ट्री, ये दूसरी ट्री में जाते हैं, फर्स्ट से सेकंड वाली ट्री में, तो बीच में कितना आएगा, कितने पैर का आएगा, कितने फीट लॉन्ग आएगा, तो आपको ये गेस करना है। I hope जो मैंने आपको बताया वो आपको समझ में आ गया हो। और इसी तरीके से आप घर में भी अपनी बोतल को, बुक्स को, अपने बैग को और या अपने आप लोगों के पास टॉय वगैरह होंगे उन्हें नापें। इस I hope आपको ये समझ में आ गया हो। Thank you.